Hello friend, welcome back to my channel. सभी Navjivan credit cooperative society पीड़ित निवेशक साथियों का एक बार फिर से हमारे एस न्यूज़ चैनल पर हार्दिक स्वागत है। मैं यूएस खान और आप देख रहे हैं एस टी news TV. जैसे कि आप जानते हैं कि हम सभी सोसाइटियों से जुड़ी हर एक लेटेस्ट अपडेट हम आपके लिए लेकर आते हैं। दोस्तों, आज जो बड़ी अपडेट आपके लिए लेकर आए हैं वो Navjivan credit cooperative society से रिलेटेड है। जैसे कि दोस्तों आप जानते हैं कि Adarsh credit cooperative society की अक्सर न्यूज़ हमें जो भी मीडिया के द्वारा मिलती है आपके सम्मुख लेकर आते हैं। तो उस वीडियो पर कुछ Navjivan credit cooperative society के निवेशकों ने अपनी कंपनी की जानकारी मांगी और पूछा कि हमारा पैसा कब मिलेगा। तो दोस्तों, आपका पैसा कब मिलेगा इसकी तो हमें कोई जानकारी नहीं है, लेकिन जो फ़िलहाल ईडी और सरकारी विभागों की जो पूरी इस वक्त जानकारी हमारे पास निकल कर आई है वो हम आपके लिए लेकर आए हैं। जो दोस्तों आपके लिए अपडेट लेकर आए वो दैनिक भास्कर से है। दैनिक भास्कर लिखता है कि Navjivan society में तीन सौ इक्यावन करोड़ रुपए के घोटाले में कार्रवाई, ईडी ने दो आरोपियों को किया गिरफ्तार, घर में तिरसठ लाख रुपए और 19 किलो चांदी भी बरामद। जी हाँ दोस्तों, जयपुर से ये बड़ी अपडेट हमारे पास निकल कर आई है, जो इसी हफ्ते की ये बड़ी अपडेट है। ये राजस्थान में करीब तीन सौ इक्यावन करोड़ रुपए के Navjivan credit cooperative society मामले में प्रवर्तन निदेशालय ईडी की टीम ने दो आरोपियों को गिरफ्तार गुरुवार को देर रात गिरफ्तार किया है। इसमें एक आरोपी का नाम जय नारायण शर्मा बताया जा रहा है, जो कि जयपुर का रहने वाला है, और दूसरा आरोपी निज़ामुद्दीन है, वह बाड़मेर में जय सिंदर का रहने वाला है। ईडी की टीम ने जय नारायण के घर में करीब 19 किलो चांदी, तिरसठ लाख रुपए नकद और बेशकीमती संपत्तियों के दस्तावेज भी जब्त किए हैं। इसके अलावा भिवाड़ी में वेस्टर्न एनर्जेटिक नाम की एक फैक्ट्री से भी अकाउंट सीज किए हैं। इनका संचालक निज़ामुद्दीन होने की बात सामने आई है। वहीं Jai Narayan Sharma Sterling urban cooperative society के बैंक संचालक हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर ये Jai Narayan Sharma Sterling urban cooperative society bank के मुख्य संचालक हैं। बताया जा रहा है कि दोनों आरोपियों को ईडी की टीम शनिवार को कोर्ट में पेश करेगी। तो दोस्तों, दो साल पहले भी एसओजी ने किया था घोटाले के मास्टरमाइंड को गिरफ्तार।
घोटाले का खुलासा हुआ था। जयपुर के स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप एसओजी ने पुलिस ने घोटाले के मास्टरमाइंड व सोसाइटी के मैनेजरिंग डायरेक्टर गिरधर सिंह सोडा निवासी यशविंदर बाड़मेर और उसके सारे रावत सिंह निवासी बा मारुड़ी और बाड़मेर में गिरफ्तार किया था। इनमें से गिरधर सिंह सोडा जेल में बंद है। नारायण और निज़ामुद्दीन मुख्य आरोपी गिरधर सिंह के सबसे नज़दीकी व्यक्ति हैं। सूत्रों के मुताबिक ईडी ने अपनी जांच में माना कि दोनों आरोपियों ने गिरधर सिंह की मिली भगत से घोटाले में हड़पी, यानी कि मिली भगत से यह घोटाला किया गया। रकम को कोऑपरेटिव सोसाइटी एवं बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के अलावा अन्य व्यापार में लगा दिया। केस की जांच की जा रही है। ईडी की टीम ने मामले में गुजरात और राजस्थान में कई ठिकानों पर छापेमारी भी की। गुजरात के नाडियाद, आशापुरा और एग्रो इंडस्ट्रीज से भी आपत्तिजनक सामग्री प्राप्त की गई है। ईडी ने माना कि आरोपी मनी लॉन्ड्रिंग से भी जुड़ा है और छः महीने पहले उन्नीस हज़ार पेज की चार्जशीट भी पेश की गई थी। Adarsh credit cooperative society की तर्ज पर नवजीवन क्रेडिट सोसाइटी में करोड़ों रुपए के घोटाले का खुलासा एसओजी ने किया था। तो दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि Adarsh credit cooperative society हो या Navjivan credit cooperative society हो, दोनों के मैटर में अभी तक निवेशकों के हक में कोई भी ऐसी न्यूज़ नहीं आ रही है जिससे जिससे हम आपको ये बता सकें कि इन कंपनियों का पैसा या इन सोसाइटियों का पैसा कब तक मिलेगा। अभी जांच चल रही है, जांच में संपत्तियां सीज की जा रही हैं, कुछ धरपकड़ चल रही है। तो अभी दोस्तों हाल फिलहाल में यही कार्रवाइयाँ चल रही है और पैसे मिलने की अभी तक कोई दूर दूर तक खबर नहीं है। जब भी कोई लेटेस्ट अपडेट आएगी तो हम आपके सम्मुख ज़रूर लेकर आएंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को दोस्तों में शेयर करें और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें।